आपने पेपर बोट बहुत देखी होगी, लेकिन आपने कभी cucumber boat भी बनाई है? तो आज हम वैसे ही बनाएँगे। बहुत अच्छी recipe है, इतना इजी recipe और बहुत हेल्दी recipe है, तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, बच्चे बड़ों सबको बहुत पसंद आने वाली है और ये मिनटों में बन जाती है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। चैनल सब्सक्राइब ना की हो तो अभी तक तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बहुत सी recipe आपके काम की आएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमने लिए दो kheera, अभी kheera अच्छे से मिल रहे हैं तो इनको नॉर्मल kheera जो भी मिल जाए आप उसको लीजिए। और देखिए ये देसी वाला, तो इसको कड़वापन निकालने के लिए हमने साइड से कट करके रफ कर लिया है। बस अब इनको हम छील लेंगे। तो छी kheera का है, अच्छा kheera का सेप अगर हल्का सा तिरछा मिल जाए ना तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो जो भी kheera मिले कोई बात नहीं, उससे भी बहुत अच्छा बनेगा। तो देखिए हमने दोनों छील के और बस बीच से कट करना है। तो और ये जो साइड का गूदा वाला पार्ट है ना जिसमें सीड होते हैं, उनको हमें निकालना है। तो उसके निकालने के लिए हमने क्या किया, एक छोटी सी चम्मच ली, उससे निकाल दीजिए, जिससे कि अच्छे से ये सीड, और इसके जो सीड है ना वो बहुत छोटे छोटे हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसको हम बर्बाद नहीं करेंगे, इसको हम काम में भी लाएंगे। तो अभी पहले हम इसकी बनाते हैं बोट, बोट शेप देंगे, तो इसका सारा हम गूदा निकाल लेंगे। चारों का हमने गूदा निकाल लिया, ये अलग रख दिया, इसके सीड्स और जो भी पल्प था वो निकाल के। अब इसको हम करेंगे छोटा छोटा सा चॉप, जितना छोटा आप कर सको उतना छोटा कर दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है इसको। इसके जो बे, बेबी सीड है ना बहुत अच्छे लगेंगे। अब इसमें थोड़ी सी प्याज हमने, थोड़ी सी गाजर, थोड़ी सी स्वीट कॉर्न और थोड़ा सा हमने टमाटर और हरी मिर्च डाल दी है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने नाशपाती छील के डाल दिया था। और देखिए इसमें हमने लाल मिर्च डाल दी है और थोड़ा सा नमक डाल दिया, थोड़ा काला नमक डाल दिया और एक चम्मच भर के हम डाल देंगे इसमें चाट मसाला, ये ज़रूर डालिए, नहीं तो अमचूर पाउडर भी इसकी जगह यूज कर सकते हैं। और हरी मिर्च नहीं डालनी तो थोड़ी सी काली मिर्च डाल दीजिए। और आप इसमें चाहो तो इसमें अनार के दाना भी डाल सकते हैं या सेब है, सेब को भी इसमें कट करके डाल सकते हैं, या आपके ऊपर कोई भी फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा धनिया डाल दिया और थोड़ा सा इसमें नींबू का रस डाल दिया। तो एक नींबू कट किया, उसका जितना भी है उसमें डाल दिया, जितनी क्वांटिटी में आप बनाना उस हिसाब से इसमें ये ज़रूर डालिए। जो खटाई हो, जो टेंगीनेस इसका आएगा ना, बहुत अच्छा आता है नींबू डालने से ना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको तो आप ऐसे ही खा सकते हैं। और देखिए अब हम ये जो हमारी चटनी की recipe मैंने शेयर की थी ना, सॉल्ट वाली चटनी, वो रखी है। आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आपने नहीं बनाई, आप सिंपल भी ऐसी बोट लीजिए, kheera लीजिए, उसमें ऐसे ही ये डाल दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं उसमें चटनी लगाने की, तब भी टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है। और इसको आप salad के रूप में या फिर स्टार्टर के रूप में या फिर नाश्ता कुछ खाने का वैसे मन कर रहा है तो देखिए हेल्दी भी नाश्ता है, ऑयल फ्री नाश्ता है, ना गैस पे बनाने की ज़रूरत है, बहुत जल्दी ये बन भी जाता है। और जो स्वीट कॉर्न लिए थे उसको मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया था, जिससे ना उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ गया। तो देखिए अब ऊपर से ये मैंने थोड़ा सा चटनी ऐड कर दी है क्योंकि रखी हुई है, इसमें अच्छा लगता है, चाट वाला फ्लेवर आ जाता है। और देखिए ये हमने बना दिया पानी, पानी हमारा फ्लोटिंग कर रहा है, तो पानी ये खट्टा मीठा पानी <laughs> है, तो ये ज़रूर आप ट्राई कीजिए अगर हो आपके पास चटनी तो बहुत अच्छा बन जाएगी recipe. अच्छा, इसको हम ना दूसरा थोड़ा सा गार्निश भी कर लेंगे, जैसे कि हमने थोड़ा सा धनिया ऊपर से डाल दी ना, तो ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और कोरिएंडर तो वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसको बहुत चटपटा भी बना सकते हैं, जैसे ऊपर से आप ना आलू भुजिया कोई भी नमकीन आप उसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो बोट है, बढ़िया टेस्टी टेस्टी बोट हमारे पेट में तैरने के लिए तैयार हो चुकी हैं। तो आप ज़रूर बनाइए, ये recipe आपको बहुत पसंद आएगी, बच्चों को भी पसंद आएगी। अच्छा, ये जो जेली लगाई है ना, ये गुआवा वाली अमरूद वाली जेली है और ऊपर से देखिए ये आलू भुजिया डाल दी, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, सबको शेयर कीजिए।